उन दिनों दूध की तकलीफ थी. कई डेरी फर्मों की आजमाईश की अहीरों का इंतहान लिया, कोई नतीजा नहीं. दो-चार दिन तो दूध अच्छा, मिलता फिर मिलावत शुरू हो जाती. कभी शिकायत होती दूध फट गया, कभी उसमें से नागवार बू आने लगी, क मुझे भी लागत आधी-ाधी, खर्च आधा-ाधा, दूध भी आधा-ाधा. दोस्त साहब राजी हो गए. मेरे घर में जगह न थी, और गोबर वगेरह से मुझे नफरत है. उनके मकान में काफी जगह थी, इसलिए प्रस्ताव हुआ कि गाय उनहीं के घर रहे. इसके बदल में उन्हें गोबर पर एक छत्र अधिकार रहे. वह उसे पूरी आजादी से पाथें. उपले बनाएं, घर लीपें, पडोसियों को दें या उसे किसी आयुरवेदिक उपियोग में लाएं, इकरार करने वाले को इसमें किसी प्रकार की आपत्तिया प्रतिवाद न होगा औ और इकरार करने वाला सही होशवास में इकरार करता है कि वह गोबर पर कभी अपना अधिकार जमाने की कोशिश न करेगा और न किसी का इस्तिमाल करने के लिए आमादा करेगा. दूध आने लगा, रोजोज की जंजट से मुक्ती मिली. एक हफते तक किसी तरहे की शिकायत न पैदा हुई. गरमगरम दूध पीता था और खुश होकर गाता था. रब का शुक्र अदाकर भाई जिसने हमारी गाय बनाई. ताजा दूध पिलाया उसने लुत्फे हयात चखाया उसने. दूध में भीगी रोटी मेरी उसके करम ने बक्षी सेरी. खुदा की रहमत की है मूरत कैसी भोली-भाली सूरत. मगर धीरे-धीरे यहां पुरानी शिकायतें पैदा होने लगी. यहां तक नौबत पहुची की दूध सिर्फ नाम का दूध रह गया. कितना ही उबालो, न कहीं मलाई का पता न मिठास. पहले तो शिकायत कर लिया करता था, इससे दिल का तो दूध बंद कर देता था. अब तो शिकायत का भी मौका न था. बंद कर देने का जिक्रही क्या भिखारी का गुस्सा अपनी जान पर पियो या नाले में डाल दो आठ आने रोज का नुस्खा किस्मत में लिखा हुआ. बच्चा दूध को मुह न लगाता, पीना तो आधों आध शक्कर डाल कर कुछ दिनों दूध पिलाया तो फोडे निकलने शुरू हुए और मेरे घर में रोज बमचक मची रहती थी. बीवी नौकर से फरमाती दूध ले जाकर उन्ही के सरपटक आमे नौकर को मना करता. वह कहती अच्छे दोस्त है तुम्हारे, उसे श अधर मंगवालो, बला से बद्बू आएगी, मच्छर होंगे, दूध तो अच्छा मिलेगा. रुपए खर्चे हैं तो उसका मजा तो मिलेगा. चड़ा साहब मेरे पुराने महरबान हैं. खासी बेतकलुफी है उनसे. यह हरकत उनकी जानकारी में होती हो, यह बात किसी तर और फिर उनकी बीवी से भी तो राहरस्म है. कई बार मेरे घर आ चुकी है. मेरी बीवी जी भी उनके यहां कई बार महमान बन कर जा चुकी है. क्या वह यकायक इतनी बेवकूफ हो जाएंगी, सरीहन आखों में धूल जोंकेंगी. और फिर चाहे किसी की शरारत हो, मेरे लि खैरियत यह हुई की तीसरे महीने चड़्धा का तबादला हो गया. मैं अकेले गाय न रख सकता था. साजा तूट गया. गाय आधे दामों बेच दी गई. मैंने उस दिन इतमीनान की सांस ली. आखिर यह सलाह हुई की एक बकरी रख ली जाएं. वह बीच आंगन के एक कोन पड़ी रह सकती है. उसे दुहने के लिए न गवाले की जरूरत न उसका गोबर उठाने, नांद धोने, चारा भूसा डालने के लिए किसी अहिरिन की जरूरत. बकरी तो मेरा नौकर भी आसानी से दुहलेगा. थोड़ी सी चोकर डाल दी, चलिए किस्सा तमाम हुआ. फिर वर्धक है. सन्योग से मेरे यहां जो पंडित जी मेरे मसौदे नकल करने आया करते थे, इन मामलों में काफी तजुर बेकार थे. उनसे जिक्र आया तो उन्होंने एक बकरी की ऐसी स्तुतिगाई, उसका ऐसा कसीदा पढ़ा कि मैं बिन देखे ही उसका प्रेमी हो गया. एक वक्त में दोढ़ाई सेर दूध ले लीजिए. अभी पहली बार ही बियाई है. पचीस रुपए में आ जाएगी. मुझे दाम कुछ ज्यादा मालूम हुए, लेकिन पंडित जी पर मुझे एतबार था. फर्माईश कर दी गई और तीसरे दिन बकरी आ पहुँची. मैं देखकर उचल पड़ा. जो जो गुन बताये गए थे, उनसे कुछ ज्यादा ही निकले. एक छोटी सी मिटी की नांद मंगवाई गई. चोकर का भी इंतजाम हो गया. शाम को मेरे नौकर ने दूध निकाला तो सचमुच धाई से. मेरी छोटी पतीली लबालब भर गई थी. अब मूसलों ढोल बजाएंगे. यह मसला इतने दिनों के बाद जाकर कहीं हल हुआ. पहले ही यह बात सूचती तो क्यों इतनी परेशानी होती? पंदित जी का बहुत-बहुत शुक्रिया अदा किया. मुझे सवेरे तड़के और शाम को उसकी सीन पकड़ने पड़ते थे त बीवी ने सोचा इसे कहीं नजर न लग जाए इसलिए उसके थन के लिए एक गिलाफ तयार हुआ. इसकी गरदन में नीले चीनी के दानों का एक माला पहनाया गया. घर में जो कुछ जूठा बचता, देवी जी खुद जाकर उसे खिला आती थी. लेकिन एक ही हफते में जरूर नजर लग गई. बात क्या है? पंडित जी से हाल कहा तो उन्होंने कहा साहब देहात की बकरी है. जमीनदार की बेदरेग अनाज खाती थी और सारे दिन बाग में घूमाचरा करती थी. यहां बंधे-बंधे दूध कम हो जाए तो ताजजुग नहीं. इसे जरा टहल दिया कीजिए. लेकिन शहर में बकरी को टहलाए कौन और कहा? इसलिए यह तै हुआ की बाहर कहीं मकान लिया जाए. वहां बस्ती से जरा निकल कर खेट और बाग है. कहार घंटे दो घंटे टहला लाया करेगा. जटपट मकान बदला और गौ की मुझे दफतर आने जाने मे तीन मील का फासला तै करना पड़ता था लेकिन अच्छा दूध मिले तो मैं इसका दुगना फासला तै करने को तयार था. यहां मकान खूग खुला हुआ था. मकान के सामने सहन था. जरा और बढ़कर आम और महुए का बाग. बाग से निकलिये तो काचियों के खेट थे. क पर भी दूध की मात्रा में कुछ खास बढ़क नहीं हुई. धाई सेर की जगह मुश्किल से सिर्भर दूध निकलता था. लेकिन यह तसकीम थी कि दूध खालिस है. यही क्या कम है? मैं यह कभी नहीं मान सकता कि खिद्मतगारी के मुकाबले में बकरी चराना ज्यादा जल कह सकता है कि उस गल्ले में बकरिया न रही होंगी. हजरत इसा और हजरत मुहम्मद दोनों ही भेडे चराते थे. लेकिन आदमी रूधियों का दास है. जो कुछ बुजुर्गों नहीं किया उसे वह कैसे करे? नए रास्ते पर चलने के लिए जिस संकल्प और ग्रिड की जरूरत है, वह हर एक में तो होती नहीं. धो भी आपके गंदे कपड़े धो लेगा, लेकिन आपके दरवाजे पर ज़ाडू लगाने में अपनी हतक समझता है. जरायम पेशा कौमों के लोग बाजार से कोई चीज कीमत देकर खरीदना अपनी शान के खिलाफ समझते हैं मेरे खित्मतगार को बकरी लेकर बाग में जाना बुरा मालूम होता था. धर से तो ले जाये लेकिन बाग में उसे छोड़ कर खुद किसी पेड के नीचे सोजाता. बकरी पत्तियां चर लेती थी. मगर एक दिन उसके जी में आया कि जरा बाग से निकल कर खेतों की सैर करें जो वह बहुत ही सभ्य और सुसंस्कृत बकरी थी, उसके चहरे से गंभीरता जलकती थी. लेकिन बाग और खेत में घुस गई आजादी नहीं है. इसे वह शायद न समझ सकी. एक रोज किसी खेत में घुस गई और गोभी की कई क्यारिया साफ कर गई. काची ने देखा तो उसके कान पकड़ लिये और मेरे पास लाकर बोला बाबू जी, इस तरह आपकी बकरी हमारे खेत चरेगी तो हम तो तबाह हो जाएंगे. आपको बकरी रखने का शौक है तो इस बांध कर रखिये. आज तो हमने आपका लिहास किया, लेकिन फिर हमारे खेत में गई तो हम या तो उसकी टांग तोड़ देंगे या कानी हौज भेज देंगे. अभी वहाँ अपना भाशन खत्म न कर पाया था कि उसकी बीवी आ पहुँची और उसने इसी विचार को और भी जोरदार शब्दों में अदा किया हा, हाँ, करती ही रही मगर रांड खेत में घुस गई और सारा खेत चौपट कर दिया, इसके पेट में भवनी बैठे. यहां कोई तुम्हारा दबैल नहीं है. हाकिम होंगे अपने घर के होंगे. बकरी रखना है तो बांध कर रखो नहीं गला एंठ दूंगी. मैं भीगी बिल्ली बना हुआ खड़ा था. जितनी फटकर आज सहनी पड़ी उतनी जिंदगी में कभी न सही. और जिस धीरज से आ नहीं सूजता था. बस यहीं जी चाहता था कि बकरी का गला घोंट दूं और खिदमतगार को डेड़ सौ हंटर जमाऊ. मेरी खामोशी से वह औरत भी शेर होती जाती थी. आज मुझे मालूम हुआ कि किनहीं किनहीं मौकों पर खामोशी नुकसान दे साबित होती है. खैर मेरी बीवी ने घर में यह गुलक पाड़ा सुना तो दरवाजे पर आ गई तो हेकडी से बोली तु कानी हौच पहुचा दे और क्या करेगी नाहक तरटर कर रही है घंटे भर से. जानवर ही है एक दिन खुल गई तो क्या उसकी जान लेगी? खबरदार जो एक बात भी मुह से निकाली. क्यों नहीं खेत के चारों तरफ जाड लगा देती, कांटों से रूंध दे अपनी गलती तो मानती नहीं, उपर से लड़ने आई है. अभी पुलिस में इत्तला कर दें तो बंधे-बंधे फिरो. बात कहने की इस शासनपूर्ण शैली ने उन दोनों को ठंडा कर दिया. लेकिन उनके चले जाने के बाद मैंने देवी जी की खूब खबर ली, गरीबों का नुकसन भी करती हो और उपर से रोब जमाती हो, इसी का नाम इनसाफ है. देवी जी ने गर्वपूर्वक उत्तर दिया मेरा एहसान तो न मानोगे की शैतनों को कितनी आसानी से भगा दिया, लगे उल्टे डांटने. गमवारों को राह बतलाने का सक्ती के सिवा दूसरा कोई तरीका नहीं. सजजनता या उदारता उनकी समझ में नहीं आती. उसे यह लोग कमजोरी समझते हैं और कमजोर को कौन नहीं दबाना चाहता. खिदमतगार से जवाब तलब किया तो उसने साफ कह दिया, साहब बकरी चराना मेरा काम नहीं है. मैंने कहा तुमसे बकरी चराने को कौन कहता है, जरा उसे देखते रहो करो कि किसी खेत में न जाए, इतना भी तुमसे नहीं हो सकता. मैं बकरी नहीं चरा सकता साहब, कोई दूसरा आदमी रख लीजिए. आखिरी मैंने खुद शाम को उसे बाग में चरा लाने का फैसला किया इतने जरासे काम के लिए एक नया आदमी रखना मेरी हैसियत से बाहर था और अपने इस नौकर को जवाब भी नहीं देना चाहता था जिसने कई साल तक वफादारी से मेरी सेवा की थी और इमानदार था दूसरे दिन में दफ्तर से जरा जल्द चला आया और चटपट बकरी को लेकर बाग में जा पहुँचा जाडो के दिन थे थंडी हवा चल रही थी पेडो के नीचे सूखी पतियां गिरी हुई थी बकरी एक पल में वहजा पहुची मेरी दलेल हो रही थी उसके पीछे पीछे दौड़ता फिरता था दफ्तर से लोट कर जरा आराम किया करता था आज यह कवायत करना पड़ी ठक गया मगर मेहंत सफल हो गई आज बकरी ने कुछ ज्यादा दूध दिया यह खयाल आया अगर सूखी पतियां खाने से दूध की मात्रा बढ़ गई तो यकीनन हरी पतियां खिलाई जाएं तो इससे कहीं बहतर नतीजा निकले लेकिन हरी पतियां आये कहां से पेडों से तोडून तो बाग का मालिक जरूर एतरास करेगा कीमत देकर हरी पतियां मिल न सकती थी सोचा क्यों एक बार बास के लगगे से पतियां तोड़े मालिक ने शोर मचाया तो उससे आरजु मिननत कर लेंगे राजी हो गया तो खैर नहीं देखी जाएगी थोड़ी सी पतियां तोड़ लेने से पेड का क्या बिगड़ जाता है चुनाचे एक पडोसी से एक पतला लंबा बास मांग लाया उसमें एक उंकुस बांधा और शाम को बकरी को साथ लेकर पतियां तोड़ने लगा तोड़ते देखकर बोलाया क्या करते हो बाबुजी आपके हाथ में यह लगा अच्छा नहीं लगता बकरी पालना हम गरीबों का काम है कि आप जैसे शरीफों का मैं कट गया कुछ जवाब न सूझा इसमें क्या बुराई है अपने हाथ से अपना काम करने में क्या शर्म वगैरा जवाब कुछ हलके बहकीकत बनावटी मालूम हुए सफेद पोशी के आत्मगौरव के जबान बंद कर दी काची ने पास आकर मेरे हाथ से लगा ले लिया और देखते देखते हरी पत्तियों का धेर लगा दिया और पूछा पत्तिया कहा रख जाऊं मैंने जह्म पते हुए कहा तुम रहने दो मैं उठा ले जाऊंगा उसने थोड़ी सी पत्तियां बगल में उठा ली और बोला आप क्या पत्तियां रखने जाएंगे, चलिए मैं रखाऊं मैंने बरामदे में पत्तियां रखवा ली उसी पेड के नीचे उसकी चौगुनी पत्तियां पड़ी हुई थी काची ने उनका एक गठा बनाया और सर पर लाद कर चला गया अब मुझे मालूम हुआ यह देहाती कितने चालाख होते हैं कोई बात मतलब से खाली नहीं मगर दूसरे दिन बकरी को बाग में ले जाना मेरे लिए कठिन हो गया काची फिर देखेगा और न जाने क्या-क्या फिक्रे चुस्त करे उसकी नजरों में गिर जाना मुह से कालिक लगाने से कम शर्मनाक न था हमारे सम्मान और प्रतिष्ठा की जो कसोटी लोगों ने बना रखी है हमको उसका आदर करना पड़ेगा नक्कू बन कर रहे तो क्या रहे लेकिन बक्री इतनी आसानी से अपनी निर्दवंद्व आजाद चहल कग्मी से हाथ न खीचना चाहती थी जिसे उसने अपने साधारन दिंचर्या समझना शुरू कर दिया था शाम होते ही उसने इतने जोरशोर से प्रतिवाद का स्वर उठाया कि घर में बैठना मुश्किल हो गए गिटकिरीदार मेमे का निरंतर स्वर आकर कान के पर्दों को क्षत्विक्षत करने लगा कहा भाग जाऊं? बीवी ने उसे गालियां देना शुरू की मैंने गुस्से में आकर कई डंडे रसीदे किये मगर उसे सत्याग्रह स्थागित न करना था न किया बड़े संकट में जान थी आखिर मजबूर हो गया अपने किये का क्या इलाज? आठ बजे रात जाडो के दिन घर से बाहर मुह निकालना मुश्किल और मैं बकरी को बाग में टहला रहा था और अपनी किस्मत को कोस रहा था अंधेरे में पाव रखते मेरी रूह का पती है एक बार मेरे सामने से एक साम्प निकल गया था अगर उसके उपर पैर पढ़ जाता तो जरूर काट लेता तब से मैं अंधेरे में कभी न निकलता था मगर आज इस बकरी के कारण मुझे इस खत्रे का भी सामना करना पड़ा जरा भी हवा चलती और पत्ते खड़कते तो मेरी आखें ठिठूर जाती और पिंडलिया कौपने लगती शायद उस जन्म में मैं बकरी रहा हूँगा और यह बकरी मेरी मालकिन रही होगी उसी का प्रायश्चित इस जिन्दगी में भोग रहा था बुरा हो उस पंडित का जिसने यह बला मेरे सिर्मढ़ी गिरस्ती भी जंजाल है बच्चा न होता तो क्यों इस मूझी जानवर की इतनी खुशामत करनी पड़ती और यह बच्चा बड़ा हो जाएगा तो बात न सुनेगा कहेगा आपने मेरे लिए क्या किया है कौन सी जायदाद छोड़ी है यह सजा भुगत कर नौ बजे रात को लोटा अगर रात को बक्री मर जाती तो मुझे जरा भी दूख्ष न होता दूसरे दिन सुभह से ही मुझे यह फिक्र सवार हुई की किसी तरहा रात की बेगार से छुट्टी मिले आज दफ्तर में छुट्टी थी मैंने एक लंबी रस्सी मंगवाई और शाम को बक्री के गले में रस्सी डाल एक पेड की जड़ से बांध कर सो गया अब चरे जितना चाहे अब चिराग जलते जलते खोल लाऊंगा छुट्टी थी ही शाम को सिनेमा देखने की ठहरी एक अच्छा सा खेल आया हुआ था नौकर को भी साथ लिया वरना बच्चे को कौन सभालाता जब नौ बजे रात को घर लोटे और में लाल्टेन लेकर बक्री लेनो गया तो क्या देखता हूँ कि उसने रस्सी को दो-तीन पेडों से लपेट कर ऐसा उल्जा डाला है कि सुलजना मुश्किल है इतनी रस्सी भी न बची थी कि वह एक कदम भी चल सकती लाहौल विकलाकूवत जी में आया कि कमबक्त को यहीं छोड़ दू मरती है तो मर जाए अब इतनी रात को लालटेन की रोश्नी में रस्सी सुलजाने बैठे लेकिन दिल न माना पहले उसकी गरगन से रस्सी खोली फिर उसकी पैंचदर पैंच एंठन छुडाई एक घंटा लग गया मारे सर्दी के हाथ ठिठुरे जाते थे और जी जल रहा था वह अलग यह तर्कीब और भी तकलीफ देह साबित हुई अब क्या करूं अकल काम न करती थी दूद का खयाल न होता तो किसी को मुफ्त दे देता शाम होते ही चुडैल अपनी चीख पुकार शुरू कर देगी और घर में रहना मुश्किल हो जाएगा और आवाज भी कितनी करकश और मनहूस होती है शास्त्रों में लिखा भी है जितनी दूर उसकी आवाज जाती है उतनी दूर देवता नहीं आते स्वर्ग की बसने वाली हस्तिया जो अपसराओं के गाने सुनने की आदी है उसकी करकश आवाज से नफरत करें तो क्या ताज़ुब मुझ पर उसकी करण कटू पुकारों को ऐसा आंतक सवार था कि दूसरे दिन दफ्तर से आते ही मैं घर से निकल भागा लेकिन एक मील निकल जाने पर भी ऐसा लग रहा था कि उसकी आवाज मेरा पीछा किये चली आती है अपने इस चिर्चिडेपन पर शर्म भी आ रही थी जिसे एक बकरी रखने की भी सामर्थ्यन न हो वह इतना नाजुक दिमाग क्यों बने और फिर तुम सारी रात तो घर से बाहर रहोगे नहीं आठ बजे पहुचोगे तो क्या वह गीत तुम्हारा स्वागत न करेगा सहसा एक नीची शाखों वाला पेड देख कर मुझे बर्बस उस पर चढ़ने की इच्छा हुई सपाट तनों पर चढ़ना मुश्किल होता है यहां तो च्छ साथ फुट की उचाई पर शाखे फूट गई थी हरी हरी पत्तियों से पेड लदा खड़ा था और पेड भी था गूलर का जिसकी पत्तियों से बक्रियों को खास प्रेम है मैं इधर तीस साल से किसी रुख पर नहीं चढ़ा वह आदत जाती रही इसलिए आसान चढ़ाई के बावजूद मेरे पाव कांप रहे थे पर मैंने हिम्मत नहारी और पत्तियों तोड़ तोड़ नीचे गिराने लगा यहां अकेले में कौन मुझे देखता है कि पत्तियां तोड़ रहा हूँ अभी अंधेरा हुआ जाता है पत्तियों का एक गठा बगल में दबाऊंगा और घर जा पहुँचूंगा अगर इतने पर भी बक्री ने कुछ चीच पढ़की तो उसकी शामत ही आ जाएगी मैं अभी उपर ही था कि बक्रियों और भेडों का एक गोल न जाने किधर से आ निकला और पत्तियों पर पिल पढ़ा मैं उपर से चीख रहा हूँ मगर कौन सुनता है चरवाहे का कहीं पता नहीं कहीं दुबक रहा होगा कि देख लिया जाऊंगा तो गालिया पढ़ेंगी जल्ला कर नीचे उतरने लगा एक एक पल में पत्तियां गायब होती जाती थी उतर कर एक एक की टांग तोडूंगा यकायत पाव फिसला और मैं दस फिट की उचाई से नीचे आ रहा कमर में ऐसी चोट आई की पांच मिनट तक आँखो तले अंधेरा छा गया खैरियत हुई की और उपर से नहीं गिरा नहीं तो यहीं शहीद हो जाता बारे मेरे गिरने के धमाके से बक्रिया भागी और थोड़ी सी पत्तिया बच रही जब जरा होश ठिकाने हुए तो मैंने उन पत्तियों को जमा करके एक गठा बनाया और मजदूरों की तरह उसे कंधे पर रखकर शर्म की तरह छिपाये घर चला रास्ते में कोई दुरघटना न हुई जब मकान कोई चार फलांग रह गया और मैंने कदम तेज किये कि कहीं कोई देख न ले तो वह काची समाने से आता दिखाई दिया कुछ न पूछो उस वक्त मेरी क्या हालत हुई रास्ते के दोनों तरफ खेतों की उची मेडे थी जिनके उपर नागफनी निकलेगा और भगवान जाने क्या सितम धाए कहीं मुरने का रास्ता नहीं सिर जुका कर इस तरह निकल जाना चाहता था कि कोई मजदूर है तले की सांस तले थी उपर की उपर जैसे वह काची कोई खुंखार शेर हो बार बार इश्वर को याद कर रहा था कि हे भगवान तु ही आफत के मारे हुओं का मददगार है इस मरदूद की जबान बंद कर दे एक क्षण के लिए इसकी आँखों की रोशनी गायब कर दे आ वह यंत्रना का क्षण जब मैं उसके बराबर एक गस के फासले से निकला एक-एक कदम तलवार की धार पर पड़ रहा था शैतानी आवास कानों में आई कौन है रे कहां से पत्तियां तोड़े लाता है मुझे मालूम हुआ नीचे से जमीन निकल गई है और मैं उसके गहरे पेट में जा पहुँचा हूँ रोए बर्चियां बने हुए थे दिमाग में उबालसा आ रहा था शरीर को लकवासा मार गया जवाब देने का होश न रहा तेजी से दो-तीन कदम आगे बढ़ गया मगर वह एच्छिक क्रिया न थी प्रानरक्षा की सहच क्रिया थी की एक जालिम हाथ गठे पर पड़ा और गठा नीचे गिर पड़ा फिर मुझे याद नहीं क्या हुआ मुझे जब होश आया तो मैं अपने दर्वाजे पर पसीने से तर खड़ा था गोया मिर्गी के दौरे के बाद उठा हूँ इस बीच मेरी आत्मा पर उपचेतना का आधिपत्य था और बकरी की वह घ्रेनित आवास वह करकश आवास वह हिम्मत तोड़ने वाली आवास वह दुनिया की सारी मुसीब्तों का खुलसा वह दुनिया की सारी लांतों की रूह कानों में चुभी जा रही थी बीवी ने पूछा आज कहां चले गए थे इस चुडैल को जरा बाग भी न ले गए जीना मुहाल किये देती है घर से निकल कर कहां चली जाओ मैंने इत्मीनान दिलाया आज चिल्ला लेने दो कल सबसे पहला यह काम करूंगा कि इसे घर से निकाल बाहर करूंगा चाहे कसाई को देना पड़े और लोग न जाने कैसे बक्रिया पालते हैं बक्री पालने के लिए कुट्टे का दिमाग चाहिए सुभा को बिस्तर से उठकर इसी फिक्र में बैठा था कि इस काली बला से क्योंकर मुक्ती मिले की सहसा एक गडरिया बक्रियों का एक गल्ला चराता हुआ आनिकला मैंने उसे पुकारा और उससे अपनी बक्री को चराने की बात कही गडरिया राजी हो गया यही उसका काम था मैंने पूछा क्या लोगे आठ आने बकरी मिलते हैं हजूर मैं एक रुपया दूँगा लेकिन बकरी कभी मेरे सामने न आवे गडरिया हैरत में रह गया, मर कही है क्या बाबू जी? नहीं, नहीं, बहुत सीधी है, बकरी क्या मारेगी, लेकिन मैं उसकी सूरत नहीं देखना चाहता अभी तो दूध देती है? हाँ, सेर, सवा सेर दूध देती है दूध आपके घर पहुच जाया करेगा तुम्हारी महरबानी जिस वक्त बकरी घर से निकली है, मुझे ऐसा मालूम हुआ कि मेरे घर का पाप निकला जा रहा है बकरी भी खुश थी गोया कैद से छूटी है गडरिये ने उसी वक्त दूध निकाला और घर में रखकर बकरी को लिए चला गया ऐसा बेगराज गाहक उसे जिन्दगी में शायद पहली बार ही मिला होगा एक हफ़ते तक दूध थोड़ा बहुत आता रहा फिर उसकी मात्रा कम होने लगी यहां तक की एक महीना खतम होते होते दूध बिलकुल बंध हो गया मालूम हुआ बकरी गाभिन हो गई है मैंने जरा भी एतराज नकिया काची के पास गाय थी उससे दूध लेने लगा मेरा नौकर खुद जाकर दूध लाता था कई महीने गुजर गए गडरिया महीने में एक बार आकर अपना रुपया ले जाता मैंने कभी उससे बकरी का जिक्र न किया उसके खयाल ही से मेरी आत्मा कामप जाती थी गडरिये को अगर चहरे का भाव पढ़ने की कला आती होती तो वह बड़ी आसानी से अपनी सेवा का पुरसकार दुगना कर सकता था एक दिन में दर्वाजे पर बैठा हुआ था कि गडरिया अपनी बकरीयों का गल्ला लिये आनिकला मैं उसका रुपया लाने अंदर गया कि क्या देखता हूँ मेरी बकरी दो बच्चों के साथ मकान में आ पहुँची वह पहले सीधी उस जगह गई जहां बंधा करती थी फिर वहां से आंगन में आई और शायद परिचय दिलाने के लिए मेरी बीवी की तरफ ताकने लगी उन्होंने दोड कर एक बच्चे को गोद में ले लिया और कोठरी में जाकर महीनों का जमाचो कर निकाल लाई और ऐसी मुहब्बत से बकरी को खिलाने लगी कि जैसे बहुत दिनों की बिछुडी हुई सहेली आ गई हो न वह पुरानी कटुता थी न वह मनमुटा कभी बच्चे को चुमकारती थी कभी बकरी को सहलाती थी और बकरी डाकगडी की रफ्तार से चोकर उड़ा रही थी तब मुझसे बोलीन कितने खूबसूरत बच्चे है हाँ बहुत खूबसूरत जी चाहता है एक पाल लू अभी तबियत नहीं भरी तुम बड़े निर्मोही हो चोकर खत्म हो गया बकरी इतमीनान से विदा हो गई दोनों बच्चे भी उसके पीछे फुदकते चले गए देवी जी आख में आसु भरे यह तमाशा देखती रही गडरिये ने चिलम भरी और घर से आग मांगने आया चलते वक्त बोला कल से दूध पहुचा दिया करूंगा मालिक देवी जी ने कहा और दोनों बच्चे क्या पीएंगे बच्चे कहा तक पीएंगे बहु जी दो सेर दूध अच्छा न होता था इस मारे नहीं लाया मुझे रात को वह मर्मान तक घटना याद आ गई मैंने कहा दूध लाओ या न लाओ तुम्हारी खुशी लेकिन बक्री को इधर न लाना उस दिन से न वह गडरिया नजर आया न वह बक्री और न मैंने पता लगाने की कोशिश की लेकिन देवी जी उसके बच्चों को याद करके कभी कभी आसू बहारोती है